रियलिटी शो बिग बॉस 7 की विनर रह चुकी एक्ट्रेस Gauhar Khan इन दिनों अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर काफ़ी चर्चा में है। गौहर इन दिनों म्यूजिक कंपोजर Ismail Darbar के बेटे और फेमस टिकटॉक स्टार Zaid Darbar को डेट कर रही है। गौहर और जैद लंबे समय से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और अक्सर एक दूसरे के साथ फोटोज़ और डांस वीडियो शेयर करते रहते हैं। एक लंबे समय तक रिश्ते को प्राइवेट रखने के बाद जैद ने आगे बढ़ते हुए अपने परिवार वालों को इस रिश्ते की जानकारी दे दी है। जैद म्यूजिक कंपोजर Ismail Darbar की पहली पत्नी फरजाना के बेटे हैं, लेकिन उनकी मौजूदा पत्नी आयशा की भी बेहद करीब हैं। हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान इस्माइल दरबार ने बताया कि कुछ दिनों पहले ही जैद ने अपनी मां आयशा को फ़ोन करके इस बारे में बताया था। उन्होंने कहा कि जैद गौहर की बेहद तारीफ कर रहा था और उसने अपने रिश्ते के बारे में भी बताया है। आगे जब उनसे पूछा गया कि क्या गौहर को उनका आशीर्वाद मिलेगा, तो इस पर इस्माइल दरबार ने कहा, अगर जैद और गौहर शादी करते हैं तो मैं क्यों उन्हें अपना आशीर्वाद नहीं दूंगा। अगर जैद उनसे शादी करना चाहते हैं तो मुझे क्या एतराज़ होगा। वो 29 साल का है और उसे पता है कि वो क्या कर रहा है। और यही मेरी पत्नी आयशा ने भी उससे कहा कि अगर वो खुश है तो हम भी खुश हैं और वो इतना बड़ा है कि उसे पता है उसके लिए क्या सही है। इस्माइल दरबार ने आगे बताया, मुझे फेक बनना पसंद नहीं है। सीधी बात है, मैंने भी दूसरी शादी की है और मेरी पहली पत्नी फरजाना जैद की माँ से रिश्ते ठीक नहीं थे। अगर हम ठीक होते तो मुझे दोबारा शादी नहीं करनी पड़ती। बच्चों ने कभी मेरी पर्सनल लाइफ में हस्तक्षेप नहीं किया और ना ही अब कर रहे हैं। मेरी पहली पत्नी से 4 बच्चे हैं और दूसरी से एक। मैं अपने सभी बच्चों के बेहद करीब हूँ। आपको बता दें, Zaid Darbar गौहर से उम्र में 11 साल छोटे हैं और परिवार की मंजूरी मिलने के बाद भी दोनों इस रिश्ते को आगे बढ़ाने में कोई जल्दबाजी नहीं दिखा रहे हैं। गौहर के जन्मदिन पर जैद ने उनके लिए काफ़ी अच्छे अरेंजमेंट्स किए थे, जिसमें दोनों मैचिंग आउटफिट्स में कपल गोल सेट कर रहे थे। इससे पहले गौहर खान कुशल टंडन को डेट कर चुकी है। आपको जैद और गौहर की जोड़ी कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। टेलीविज़न की और भी चटपटी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें telly khabre.